खबरों में आगे बढ़ेंगे। किरीट सोमैया पर किसने किया हमला? उज्जैन में पाक के समर्थन में नारे पर क्या हुई कार्रवाई? नक्सलियों ने अब कहां हमला किया? देखते हैं टॉप 9 देश प्रदेश। लंबे गैप के बाद दिल्ली और आसपास के इलाकों में बारिश हुई है। इससे पिछले कुछ दिनों से पड़ रही भारी उमस वाली गर्मी से लोगों को राहत मिली है। राजधानी का तापमान 5 से 7 डिग्री तक कम हो गया है। मौसम विभाग ने अगले 2 से 3 दिनों तक ऐसे ही रुक रुक कर बारिश होते रहने की संभावना जताई है।
बीजेपी नेता किरीट सोमैया की गाड़ी पर पथराव किया गया है और स्याही फेंकी गई है। सोमैया ने शिवसेना सांसद भावना गवली की वाशिम स्थित फैक्ट्री पर घोटाले का आरोप लगाया था। सोमैया इस फैक्ट्री पर पहुंचे थे जिसे देखने शिवसेना कार्यकर्ता भड़क गए और सोमैया को काले झंडे दिखाकर उनके काफिले की गाड़ियों पर पथराव कर दिया और स्याही फेंकी। हालात से निपटने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में नक्सली हमले में आईटीबीपी के 2 जवान शहीद हो गए। जवानों पर कड़मेटा कैंप से 600 मीटर की दूरी पर हमला किया गया। हमले के बाद जवानों से AK-47 के 2 बुलेट प्रूफ जैकेट और वॉकी टॉकी भी नक्सली लूट कर ले गए। शहीद जवान आईटीबीपी के 45 बटालियन की ई कंपनी के थे। लालू परिवार का ड्रामा बढ़ता ही जा रहा है। तेजस्वी से मिलने के बाद तेज प्रताप यादव उनके घर पहुंचे, लेकिन तेजस्वी उनसे नहीं मिले। खुद तेज प्रताप यादव ने कहा कि जब वो तेजस्वी यादव से मिल रहे थे उसी दौरान संजय यादव ने हमें मिलने से रोका और बीच में आकर तेजस्वी को लेकर कमरे में चले गए। इस घटना के बाद तेज प्रताप नाराज होकर अपनी गाड़ी से निकल गए। अब तेज प्रताप ने आज आरजेडी दफ्तर में जनता दरबार लगाने का ऐलान किया है। केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव की 2 दिन की जन आशीर्वाद यात्रा के दौरान राजस्थान में एक खास तस्वीर नजर आई। बीजेपी के हर नए पोस्टर में हर जगह वसुंधरा राजे की फोटो नजर आई। हालांकि वसुंधरा कहीं भी नजर नहीं आई, लेकिन भूपेंद्र यादव हर संबोधन में ये कहते नजर आए कि रंगीलो राजस्थान में हर रंग, यानी सभी को साथ लेकर 2023 का चुनाव जीतना है। उज्जैन में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने के मामले में देशद्रोह का मामला दर्ज किया गया है। अब तक 10 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ है, जिनमें 4 आरोपी गिरफ्तार कर लिए गए हैं। गुरुवार रात मुहर्रम को लेकर गीता कॉलोनी में इकट्ठा हुई भीड़ में कुछ असामाजिक तत्वों ने देश विरोधी नारे लगाकर माहौल बिगाड़ने की कोशिश की थी। इसके बाद वीडियो फुटेज के आधार पर पुलिस संदिग्धों से लगातार पूछताछ कर रही है।
मध्य प्रदेश के उज्जैन में पाकिस्तान के समर्थन में नारे के मुद्दे पर एमपी के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि घटना के खिलाफ सख्त स्टैंड लिया गया है। तालिबानी मानसिकता किसी भी कीमत पर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शिवराज ने कहा कि जो भी जरूरी कदम है वो सब उठाए जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा है कि भारत का हर नागरिक देशभक्त है, अपवादों को छोड़ दें। इंदौर की घटना पर मध्य प्रदेश के कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग ने TV9 Bharatvarsh से बातचीत में कहा है कि ऐसे पाकिस्तान परस्तों को हिंदुस्तान में रहने का कोई अधिकार नहीं है। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि इन्हें संरक्षण कहां से मिलता है। सारंग ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस देश विरोधी बातें करने वालों को संरक्षण देती है, चाहे वो जेएनयू का मसला हो चाहे दूसरे मामलों में देखा जाए।
पंजाब के मोगा के पास श्री अकाल तख्त साहिब के पूर्व जत्थेदार जसबीर सिंह रोडे के घर पर एनआईए और आईबी ने छापा मारा है। अमृतसर में कुछ दिनों पहले आरडीएक्स के साथ मिले टिफिन बम और कई पिस्टल मिलने के मामले को लेकर यह छापेमारी हुई है। मामले में जत्थेदार रोडे के बेटे की संदिग्ध भूमिका सामने आ रही है, जिसको एनआईए के अधिकारी अपने साथ पूछताछ के लिए ले गए हैं।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।